बीजेपी गूगल और यूटूब पर विज्यापन के लिए 100 करोड रुपे से ज़्यादा खर्च करने वाली पहली पॉलिटिकल पार्टी बन गई है जिहां पहली पॉलिटिकल पार्टी यानि BJP ने Google और YouTube पर विज्यापन के लिए इतना खर्च कर दिया जितना आज तक किसी पार्टी ने नहीं किया नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हर्ष भार्दवाज आप देख रहे हैं शेष्ट भार्ट BJP ने Google और YouTube पर विज्यापन के लिए 100 करोड रुपे खर्च कर दिये हैं और इसलिए BJP गूगल और YouTube पर सबसे ज्यादा खर्च करने वाली पहली पॉलिटिकल पार्टी बन गई है गूगल की विज्यापन ट्रांस्पेरेंसी रिपोर्ट के मताबिक 31 मई 2018 से 25 अपरेल 2024 तक BJP ने 102 करोड रुपे विज्यापन के लिए खर्च कर दिये हैं पिछले 5 सालों में पब्रिश्ट गूगल विज्यापन में BJP का हिस्सा करीब 26 विशद है यानि गूगल और YouTube पर करोड़ों खर्च BJP ने किया है कुल 2,17,000 ऑनलाइन एड दिये गए इद में से कुल 1,61,000 एड राजनितिक विज्यापन थे BJP ने करनाटक में सबसे ज्यादा 10,08,000,000 एड दिये हैं इसके बाद उत्तरप्रदेश के लिए पार्टी ने 10,03,000,000, राजिस्थान के लिए 8,05,000, दिल्ली के लिए 7,06,000,000 विज्यापन के लिए दिये वहीं लोगसभा चुनाव 2024 के पहले और दूसरे फेस के दुरान भी BJP ने एड पर पानी की तरह पैसा बहाया लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सर्फ BJP ने ही करोड़ों खर्च किये हैं इस मामने में कॉंग्रेस और दूसरी पार्टियां भी कम नहीं है क्योंकि इस लोगसभा चुनाव के दुरान कॉंग्रेस ने भी 5 करोड़ 7 लाक रुपे ऑनलाइन एड के लिए दिये कॉंग्रेस ने ये एड मुख्यरूत से करनाटा को तिलंगाना को लेकर दिये यानि गूगल की विज्यापन ट्रांसपेरिंसी रिपोर्ट के मताबिक BJP ओनलाइन एड देने में पहले स्थान पर रही तो वहीं दूसरे स्थान पर कॉंग्रेस ओनलाइन एड देने में रही तीसरे स्थान पर तमिल लाडू की सत्ताधारी पार्टी DMK है इसने 2018 से अब तक ऑनलाइन एड पर 42 करोड रुपे खर्च कर दिये हैं तमिल लाडू के बाहर DMK ने करनाटा को और केरल में दीजिटल विज्यापनों पर 14 लाख रुपे और 13 लाख रुपे खर्च किये चौथे नंबर पर चुनाव रणनीतिकार प्रशान किशोर की इंडियन पॉलिटिकल आक्शन कमिटी रही जिसने अलग-अलग पार्टियों के लिए 11 करोड दो लाख रुपे के विज्यापन दिये हैं यानि ये पार्टियां बेताहाशा ओल्लाइन एड के लिए पैसा बह रही है दरसल लोकसवा चुनाव दोजार चौबिस के लिए राधनितिक पार्टियां अपना पूरा दमखम लगाए हैं साथ चर्णों में होने वाले चुनाव के दूसरे चर्ण के लिए वोटिंग पूरी हो चुकी है और बाकी चर्णों के लिए वोटिंग हो नहीं है इतने सर्च इंजन गूगल और उसके वीडियो प्लाटफोर्म यूटूब पर राधनितिक विज्यापन देने के मामले में 100 करोड रुपे का आंकड़ा पार कर लिया है अगर साल दर साल की बात करें और सभी विज्यापनों की बात करें तो मोधी सरकार ने वितवर्ष 2014-15 2015 में 424 करोड 84लाख रुपे 2015-16 में 508 करोड 22लाख रुपे 2016-17 में 468 करोड 53 लाख रुपे, 2017-18 में 636 करोड 9 लाख रुपे, 2018-19 में 439 करोड 55 लाख रुपे, 2019-2025 करोड 5 लाख रुपे और 2020-21 में 197 करोड 49 लाख रुपे, इसी तरीके से 2021-22 में 189 करोड 4 लाख रुपे, 2022-23 में 91 करोड 96 लाख रुपे विख्यापन के लिए खर्च करती है यानि BJP विग्यापनों पर बेताहाशा पैसा बहा रखी है दरसल चुनाव जीतने के लिए राजनेतिक पार्टियां और उमिदवार पानी की तरब पैसा बहाते हैं यही वज़े है कि अब भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव दुनिया के सबसे महंगे चुनाव कोते जा रहे हैं बीते कुछ आम चुनाव में जितना खर्च हुआ है वो कई देशों की GDP के बराबर है यानि विज़्यापनों पर भारत में अब बेताहाशा खर्च हो रहा है जो यह रादनेतिक पार्टियों की सच्चाई को बया करता है कि रादनेतिक पार्टियां जीतने के लिए कुछ भी करती है और इसी के तहर विध्यापनों पर पाने की तरह पैसा बहाती है और यही सच है जो सच श्रेष्ट भारत आपको बता रहा है फिलाल ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहें श्रेष्ट भारत श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत